दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sedulous Chaudhary में। और मैं आपका होस्ट और दोस्त Salilchaudhary एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आपके सामने हाजिर हूँ। तो आज जो अभी कल ए IBACIO के जो एग्ज़ाम सिटी का मालूम हो गया, 18 फरवरी को जो एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है, उसी से रिलेटेड आज हम वीडियो लेके हाजिर हैं। सारी हम बात करेंगे आज जो प्रीवियस ईयर सब्जेक्ट वाइज कैसे क्वेश्चंस कब किस किस सब्जेक्ट से आए, किस किस टॉपिक से आए, वो सारा कुछ बताने वाला हूँ। लास्ट सात से आठ दिन में आप कैसे करें, क्या करें, क्योंकि नौ दिन रह गए, अठारह फरवरी को है। तो इसको देखने के बाद मैं देख के चला हूँ, सात दिन तो लास्ट का एक दिन तो ऐसे निकल जाता। पूरा बताने वाला हूँ मैं। ए बी आई बी जो ए सी आई ओ का 2017 का पेपर था उसकी पूरी डिटेल बताऊँगा, उसके बेस पे जो FACTS हैं, डाटा है, वो सारा बताऊँगा। करंट अफेयर्स कहाँ से करने चाहिए, लास्ट ईयर जब पेपर हुआ था किस डेट को हुआ था और कब तक के करंट अफेयर्स आए थे, जीके में क्या क्या किस किस सब्जेक्ट से किस किस टॉपिक से आए थे, मैथ में किस किस चैप्टर से आए थे, इंग्लिश में किस किस टॉपिक से आए थे, पूरी कंप्लीट डिटेल में आज बताने वाला हूँ आपको। पूरा IBACIO का पेपर इस दिन अगर इस वीडियो को देख लेंगे और इस FACTS को, इस डाटा को आप ध्यान रखेंगे और उस हिसाब से आप प्रिपेयर करेंगे तो आप मैक्सिमम मार्क्स ला सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, स्टार्ट करने से पहले आप मेरे क्रेडेंशियल्स देख सकते हैं। बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो जो पैटर्न है इस बार 2021 का, उसमें आप देख सकते हैं जो आपका एक घंटे का पेपर होने वाला है और ये पांच सेक्शन में बांटा गया, general awareness, mainly current affairs, quantitative aptitude, math, reasoning, English और जनरल स्टडीज, मतलब साइंस वगैरह, फिजिक्स वगैरह सब जो कुछ भी है, बाकी सब कुछ वो। वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग है, मतलब वन फोर्थ की, और बाद में टीयर टू होगा जो ऐसे और प्रीसेस के लिए होगा, वो अलग बात है। अभी फिलहाल हम 18 फरवरी से रिलेटेड बताने वाले हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये पैटर्न है, आप देख सकते हैं। 2017 में क्या थोड़ा फिक्स पैटर्न नहीं था, बट जो भी है यही है। तो 2017 के एग्जाम की बात करें तो जो हमारी एग्जाम डेट थी वो थी 15 अक्टूबर 2017 को, ठीक है। और जो उसमें करंट अफेयर आए के क्वेश्चन आए थे वो आठ क्वेश्चन आए थे। बाकी अगर आपको ये पेपर चाहिए 2017 वाला, ये मैंने टेलीग्राम पर डाल दिया, टेलीग्राम का लिंक है जो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ पर जाके इस पेपर को देख सकते हैं। सारी जो भी मैं बात करने वाला हूँ वो उस पेपर के बेस्ड पे, FACTS पे, डाटा पे बात करने वाला हूँ, हवा में कोई बात नहीं करूँगा आपसे। अगर आपको क्रॉस चेक करना है, पेपर पड़ा है डिस्क्रिप्टिव में, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा है टेलीग्राम लिंक का, वहाँ पे जाके आप ज्वाइन कर लें, देख लें, ठीक है। तो आठ क्वेश्चंस करंट अफेयर के आए थे और जो ज़्यादातर क्वेश्चन थे वो जुलाई, अगस्त और सितंबर, ज़्यादातर के सारे क्वेश्चन ही यही थे। इस इन तीन महीने से एक भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं था, आठ के आठ क्वेश्चन इन्हीं तीन महीनों के हैं। तो अक्टूबर में आपका पेपर हुआ है और इन तीन महीने के आपके करंट अफेयर्स आए थे। आप सोच लीजिए सितंबर और अक्टूबर, मतलब जस्ट एग्जाम डेट से तीन महीने पहले का। इसी हिसाब से अगर आप देखेंगे इस बार का, अगर जैसे 2021 का जो पेपर है वो 18 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, तो तब 15 अक्टूबर से हुआ था, तो उस हिसाब से देखें तीन महीने बनते हैं जी आपके नवंबर, दिसंबर और जनवरी।
ये तीन महीने के करंट अफेयर्स जो भी 2021 के लिए देने जा रहे हैं उनको ज़रूर करके जाने चाहिए, क्योंकि यही तीन महीने के मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ज़्यादातर करंट अफेयर्स इन्हीं तीन महीने के आने वाले हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, ये मैंने पूरा लिख दिया। इसके अलावा अगर आप चाहें तो फरवरी फर्स्ट वीक के भी देख के जा सकते हैं, बट चांसेस बहुत कम है कि उसके आएंगे, क्योंकि अब तक ऑलरेडी पेपर बन चुका होगा। तो नवंबर दिसंबर जनवरी के करंट अफेयर्स कर जाएंगे आप, मोर देन सफिशिएंट रहेगा। ये करंट अफेयर्स की बात कर रहा हूँ, और इस बार तो सुन जैसा बताया, ये देखिए आप देख सकते हैं कि करंट अफेयर्स जनरल अवेयरनेस, तो मोस्ट प्रोबेबली अगर 20 क्वेश्चंस पढ़ गए तो इस बार तो 20 क्वेश्चंस और आने वाले हैं इसके, तो 20 क्वेश्चंस करंट अफेयर के आएंगे तो मोस्ट प्रोबेबली वो इन्हीं तीन महीने के आएंगे। तो नवंबर दिसंबर जनवरी आपको अच्छे से करके जाना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जनरल नॉलेज का जो लास्ट पेपर आया था उसके अकॉर्डिंग जो ब्रेकअप था ये था कि पॉलिटी के पांच क्वेश्चंस थे, जिसमें फंडामेंटल राइट्स से थे और फंडामेंटल ड्यूटीज थे और ऐसे फैक्ट बेस्ड भी थे, बट पांच क्वेश्चन पॉलिटी से, पांच क्वेश्चन इकोनॉमी से थे। ठीक है, दो कंप्यूटर से थे, इसमें एक फुल फॉर्म से रिलेटेड था, डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म थी उससे रिलेटेड था। मुगल्स पीरियड से दो क्वेश्चन थे, मुगल काल से, सल्तनत काल से एक क्वेश्चन था, मतलब आप देखें तो हिस्ट्री से टोटल तीन क्वेश्चन हो गए आपके। फिजिक्स का एक क्वेश्चन था और एक आध कोई क्वेश्चन और एक्स्ट्रा होगा तो वो होगा। तो ये आपका पिछली बार जनरल नॉलेज का ब्रेकअप रहा था सब्जेक्ट वाइज। तो अगर आप पॉलिटी, इकोनॉमी, कंप्यूटर और ये हिस्ट्री में मॉडर्न इंडिया की जगह पे ये मुगल और सल्तनत के आए थे, उस हिसाब से आप करके जा सकते हैं। फिजिक्स का एक क्वेश्चन आया था। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। रीजनिंग के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए थे सीरीज के, जो आगे दे रखे होते हैं ना, चार पांच चीज़ें दे रखी होती है, फिर यहाँ पे फिर पूछते हैं, तो वो नंबर की भी सीरीज आई थी और A B C D P Q R S वाली वर्ड्स की वो भी सीरीज आई थी, दोनों सीरीज आई थी और टोटल सात क्वेश्चन थे सीरीज पे। एनालॉजी के तीन क्वेश्चन थे, काउंटिंग के दो थे, एक में लाइंस का काउंट करनी थी और एक में ट्रायंगल्स काउंट करने थे। एक क्लॉक का क्वेश्चन आया था, एक डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन था, स्टेटमेंट कंक्लूजन के दो क्वेश्चन थे और कुछ जो बेसिक होते हैं जनरल रीजनिंग के वो क्वेश्चन थे। तो रीजनिंग के स्पेसिफिकली आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं तो इस हिसाब से आप फोकस कर सकते हैं, किन किन चैप्टर पर आप फोकस करें ये आप देख सकते हैं, क्योंकि ये जस्ट अभी 2017 का एग्जाम था, इसीलिए बहुत रिलेवेंट डाटा है ये आपके लिए। इंग्लिश में आप देख सकते हैं कि ईडियम फ्रेज के छः थे, वन वर्ड के दो थे, एंटोसाइनो के चार थे, ग्रामर के छः, एरर वगैरह, सेंटेंस इंप्रूवमेंट छः थे, फिलर्स पाँच थे और एक्टिव पैसिव का सिर्फ एक क्वेश्चन था और एक आध कोई हो तो हो, नहीं तो इतने क्वेश्चन थे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये आपके स्पेसिफिकली फोकस एरिया है, अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं और अभी आठ नौ दिन में, तो इन इन टॉपिक्स पे आप फोकस कर सकते हैं। इसके अलावा मैथ की बात करूं तो आपको बहुत ही सरप्राइजिंग होगा, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से बारह सवाल हैं। पेपर आप उठा के देख सकते हैं जाके टेलीग्राम लिंक पे। एवरेज के चार सवाल आए थे, नंबर सिस्टम के दो आए थे, परसेंटेज के दो आए थे, रेशियो का एक आया था, टाइम एंड वर्क का एक आया था, सी I S I का एक आया था, ज्योमेट्री का एक आया था और वो भी एंगल बेस्ड था। जैसे एक ट्राइंगल में है, मान लो फॉर एग्जांपल टू फोर एट का रेशियो है, तो वो पूछ रहे थे कि triangle right angle triangle, acute angle triangle है या ऑब्ट्यूस एंगल ट्राइंगल है, इस हिसाब से। और एक क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का था।
जिसमें वो था कि नौ लोग हैं और वो आपस में हाथ मिला रहे हैं तो टोटल कितनी बार हाथ मिले, इस टाइप से था। तो एक ऐसे था। तो इन क्वेश्चंस पे, इसके बेसिस पे मैं बस यही कहूँगा कि मैथ में अरिथमेटिक मैथ पे आप फोकस करके जाएं। अगर अभी आपका पेपर है और आपने मैथ बहुत अच्छे से नहीं किया है तो आप ये IBACIO paper के लिए अरिथमेटिक मैथ का फोकस अच्छे से बढ़ा लें। Time speed and distance, ratio proportion, time and work, ये सारे चैप्टर्स आप अच्छे से कॉन्सेप्ट दोबारा से रिवाइज कर जाएं। फोकस करें लास्ट आठ नौ दिन में कि आप अरिथमेटिक मैथ पे करें, ठीक है स्टूडेंट्स। और जो कट ऑफ की बात करें जो IBACIO की गई थी, गई तो क्या थी कि किसी को ऑफिशियली तो पता नहीं क्योंकि ऑफिशियली उन्होंने कोई रिलीज करी नहीं थी, बट जो भी जैसे एस्पिरेंट्स बता देते हैं जितने भी उनके मार्क्स हो, रहे होते हैं उसके बेसिस पे, तो जो लास्ट सर्वे वर्वे होते हैं उसके अकॉर्डिंग यूआर की लगभग 65 गई थी आउट ऑफ 100, आउट ऑफ 100 में से 65 यूआर की गई थी, ओबीसी की भी 60 गई थी, एससी की 50 गई थी और एसटी की लगभग लगभग 100 गई थी। ये आस अप्रॉक्स हैं, एग्जैक्ट यही डाटा नहीं है क्योंकि वो ऑफिशियल रिलीज करते नहीं है कट ऑफ, तो आप यही एक्सपेक्टेड है, ये अप्रॉक्स इतने के आसपास गई थी जो उस टाइम पे गई थी। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 2017 का बहुत दिन पहले की बात नहीं, तो 65 गया था पेपर के हिसाब से। और पेपर आपको देखना हो तो वो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, उस पर जाके। तो अभी जो आपको करना चाहिए, क्योंकि अभी क्या है कि सब सीजीएल या इन सब के एग्जाम के लिए लगे हुए हैं, एसएससी के लिए स्पेशली, और एसएससी क्या कर, कर रही है टीसीएस थीम, जब से टीसीएस आया है वेंडर, तो टीसीएस थीम में क्या है कि स्टैटिक जीके और करंट पर ज़्यादा फोकस है, तो अभी बच्चे सब ज़्यादातर स्टैटिक जीके पर लगे होंगे। बट मैं ये कहूँगा कि आईबी का जो प्रीवियस ईयर का जो रिकॉर्ड है वो करंट अफेयर और नॉर्मल क्वेश्चंस पूछता है, स्टैटिक भी जीके बहुत ज़्यादा नहीं पूछता है। तो कोशिश करना कि इन आठ नौ दिन में स्टैटिक जीके को बहुत ज़्यादा आप टाइम वेस्ट ना करें उस पर, करंट अफेयर्स पे करें, लेकिन नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी के फर्स्ट वीक कर रहे हैं तो करें, नहीं तो नवंबर दिसंबर जनवरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इन तीन महीने का करंट अफेयर आपको बहुत अच्छे से करके जानना चाहिए। मैथ की मैं बताऊं तो फोकस करना अरिथमेटिक मैथ, जैसे मैं पहले बोल चुका हूं कि उस पर फोकस करें, उसके सारे रूल्स कॉन्सेप्ट्स देख जाएं एक बार दोबारा से। इंग्लिश एज यूजुअल जो एसएससी की आती है उनके लिए ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट होती नहीं, नॉर्मल सी बहुत ईजी सी इंग्लिश है, तो यही है। इसके अलावा लास्ट ये जो आठ नौ दिन बचे हैं, अपना बेस्ट दीजिए। आपको अब जितना हो सके पढ़ाई में टाइम गुजारिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने अकेले रहिए, किताबों के साथ रहिए। यूट्यूब यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करिएगा कि यूट्यूब पे वीडियोस देखने में लगे रहे आप, ठीक है। स्ट्रेटजी वगैरह इससे ज़्यादा, इसलिए डाटा जो आपको मैंने प्रोवाइड कराया है, इससे आपको समझ सारा आ जाएगा आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ठीक है। बुक्स वगैरह की उस सब की मैंने स्ट्रेटजी वीडियोस डाली हुई हैं, सब्जेक्ट वाइज भी डाली हुई हैं, आप चैनल पर जाके देख सकते हैं। इसके अलावा और भी कोई स्ट्रेटजी वीडियोस वगैरह मैं लेके आता रहूँगा, और अगर आपको स्पेसिफिकली इसमें कुछ हेल्प चाहिए कोई भी सब्जेक्ट वाइज तो आप ज़रूर बताइएगा, मैं कोशिश करूँगा उस पर रिलेटेड वीडियो लेके बहुत जल्दी हाजिर हो जाऊँ, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में दोस्तों, तब तक टाटा बाय बाय।